अनंत नाग की आतंकी मुठ भेड में सेना के दो सैनिक शहीद हुए, साथ ही जम्मू कश्मीर के एक अधिकारी की भी शहादत हुए। जो सेना के शहीद के परिवार कह रहे हैं वो सुन लीजेगा तो कलेजा काप जाएगा। मेजर आशीश की माँ जिनके आशू सूख चुके हैं। उनका कहना है कि उन्हों तो बेटे को पाल पोस कर इस देश को समर्पित कर दिया था, सौप दिया था, उसने कुर्बानी दे दिया। लेकिन वो आगे कहती हैं कि अगर सरकार ने बुलेट पूफ जैकेट दिये होते तो आज सिर्फ मेजर आशीश ही नहीं, बहुत से और बेटे बच चाते हैं। मेजर आशीश अपनी धाई साल की बेटी के पास कभी नहीं लोटेंगे। जम्मू कश्मीर के अधिकारी हुमायु भट अपने 29 दिन के बच्चे का दुबारा से मूँ नहीं देख पाएंगे। जब उनके पिता ने उनको सलूट करके विदाई दी तो हर आख नम थी। लेकिन ऐसे में देश का मुखिया देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी कहां थे और क्या करने थे। नरेंद्र मोधी भाजपा के हेड़कॉटर में G20 का जश्न मना रहे थे और उसके बाद वो मधिप्रदेश में प्रचार करे रहे थे इस देश के प्रधान मंत्री ने इन सर्वोच बलिदानों के लिए एक शब संबेदना का, सम्मान का, श्रधान जली का एक शब नहीं कहा वो मोधी जी जो सोशल मीडिया पर कभी रशन में, कभी फ्रेंच में, कभी स्पैनिश में लिखते हैं वो मोधी जी जिनको एक क्रिकेटर की उंगली तूट जाने पर उसके प्रथी अपनी संबेदना व्यक्त करते हैं, उन्होंने इन जाबाजों की शहादत पर एक शब नहीं कहा और अब ये एक पैटर्न बन चुका है, जाबाज शहीद होते हैं, वो बलिदान देते हैं, और देश का प्रधानमंत्री मौन लहता है 11 अक्टूबर 2021 को पुंच में, पाच जाबाजों की शहादत हुई, मोधी जी ने एक शब नहीं कहा 16 अक्टूबर 2021 को पुंच में, चार और जाबाजों की शहादत हुई, मोधी जी कुछ नहीं बोले 5 अगस्त 2022 को रजोरी में, पाच जाबाजों की शहादत हुई, मोधी जी कुछ नहीं बोले 20 अप्रेल 2023 को पुंच में, पाच जाबाजों की शहादत हुई, मोधी जी मौन रहे 5 माई 2023 को रजोरी में पाच और जाबाजों की शहादत हुई मोदी जी ने एक शब नहीं बोला। 5 अगस्त को कुलगाम में तीन जाबाजों ने अपने प्राणों की आहूती दी मोदी जी कुछ नहीं बोला। 19 अगस 2023 को ट्रक पलट जाने से 9 सैनिक भीरगती को प्राप्त हो गए मोदी जी ने एक शब नहीं बोला। यह है आपका सेना के प्रती समरपढ और सम्मान। ऐसे धर्म निभा रहे हैं आप देश के प्रधान मंत्री होने का। जाबाजों की शहादत पर जो शद्धान जली का एक शब न बोले। जाबाजों की शहादत पर जो उनके परिवार के प्रती संबेदना न व्यक्त करे उस व्यक्ति से क्या आशा की जा सकती है लानत रहे